नमस्कार दोस्तों, UPSC AKHADA में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज है prelims 2020, उसका फर्स्ट पेपर generalstudies का है, उसका एनालिसिस बताऊंगा और जो पेपर आया उसका ओरिजिनल क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको कि कैसे क्वेश्चन आए थे और किस पार्ट से आए थे, एनवायरनमेंट, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, किस पार्ट से हमारे ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, वो सब देखेंगे हम इस वीडियो में। तो ये है फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पेज आपका general studies paper 1 upscprelims 2020 का। इसमें आपको जनरल इंस्ट्रक्शन दी होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं कुछ एनालिसिस। अगर देखें बात करें तो, तो upscprelims civil service 2020 का एनालिसिस अगर मैं करूं तो इस बार हमने देखा कि जो डायरेक्ट क्वेश्चन थे ना वो कम थे कंपैरेटिव टू, जैसे कि कई बार आते इंडेक्स पूछ लेते थे, रिपोर्ट्स या और भी जो डायरेक्ट क्वेश्चन थे इस बार थोड़े कम थे comparative to the last years. Paper was more based on conceptual understanding, observation and static portion than current affairs as said in our videos. ये मैं आपको बता चुका हूँ पहले कि जो पेपर जो है ना, जो हमारा जो पेपर था इस बार upscprelims का 2020, ठीक है, generalstudies वाला पेपर, ये ज़्यादातर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बेस्ड था आपकी ऑब्जर्वेशन आपको जो, और स्टैटिक पोर्शन ज़्यादा था करंट अफेयर से भी। तो आपने को क्या करना है, देखिए दोस्तों, जो भी इस बार नेक्स्ट टाइम पेपर देंगे, ठीक है, उनके लिए बता रहा हूँ कि कोई भी चीज़ें आप पढ़ो, उसको कंसेप्चुअली अंडरस्टैंड करो तो आपके ज़्यादा क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे आप, और चीज़ों को ऑब्जर्व भी करो अलग अलग जगह पे, ठीक है, न्यूज़पेपर में या कहीं आप जाकर भी, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन बेस्ड ज़्यादा था और कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के ऊपर था। स्टैटिक पोर्शन भी काफ़ी आया था, ठीक है, और करंट के क्वेश्चन थे, लेकिन इतना भी नहीं है कि हम अनड्यू इंपॉर्टेंस दे दें। जो एक वीडियो डाली थी हमने आशीष जून जी की, उन्होंने भी बात को बताया था कि ठीक है, उन्होंने बताया था कि हम क्या करते हैं अपनी तैयारी में अनड्यू इंपॉर्टेंस दे देते हैं करंट को, जबकि हमें करना चाहिए बैलेंस करना चाहिए, करंट को भी पढ़ना चाहिए, स्टैटिक को भी पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए, स्टैटिक को निग्लेक्ट नहीं करना चाहिए और ना ही करंट को अनड्यू इंपॉर्टेंस देना चाहिए। ये इस पेपर से देखा गया है, क्योंकि इस पेपर में अगर आप देखो तो स्टैटिक के काफ़ी क्वेश्चंस थे। उसके बाद interpretation, application of concepts and holistic understanding is required to clear the exam. इस पेपर के देखा गया है कि आपको जो भी आप पढ़ो, ठीक है, उसकी आपकी कंसेप्चुअल क्लियरिटी होनी चाहिए और उनको आप जो भी कंसेप्ट पढ़ो उनको अप्लाई कर पाओ, ऐसा पेपर था इस बार, ठीक है। और आपकी होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए सारे डायमेंशन उस क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। तो ऐसे अगर आप अगर पढ़ाई करोगे तो आपका ज़्यादा चांस होता है कि आप एग्जाम क्लियर कर पाओ। ये पेपर ऐसा ही था। और अब बात करूँ मैं बूम एरियाज की, बूम एरियाज मतलब काफ़ी जिनसे एक्सपेक्टेड मतलब कि था ही नहीं, तो ये देखो एक्सपेक्ट तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ भी आता है यूपीएससी में, लेकिन इस बार जो प्रोमिनेंट एरियाज थे अगर देखे गए तो पॉलिटी के काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए इस बार, लगभग 20 के अराउंड क्वेश्चन है पॉलिटी के। फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क से भी काफ़ी क्वेश्चन है, और फिर एग्रीकल्चर के काफ़ी सारे क्वेश्चन है, और मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन भी अच्छे खासे हैं, ठीक है। तो देखा जाए तो मेरे हिसाब से जो बूम एरियाज वो हैं polity, wildlife sanctuary, national park, agriculture और मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन।
इसके बाद मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, कई क्वेश्चंस ना ऐसे थे कि जो हिस्ट्री और कल्चर के थे काफ़ी टफ थे, लेकिन आप उसको अगर हिंदी वर्जन पढ़ते ना तो आपको काफ़ी हेल्प हो रही थी। तो आपको ये भी ध्यान रखना है आपको कि ये मैं आपको अपनी वीडियो में जो एग्जाम से पहले मैंने डाली थी उसमें बताया था कि हिस्ट्री और कल्चर के क्वेश्चन आप हिंदी में जरूर पढ़ लें, वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। अगर आप बात करें इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में देखा गया है कि करंट अफेयर्स के कंपेरेटिवली कंसेप्चुअल जो एरियाज है ना उनसे ज़्यादा क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आपके कंसेप्ट क्लियर है, उनको आप अप्लाई कर पा रहे हो तो आप काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं इकोनॉमिक्स के, ठीक है। करंट की कुछ टर्म्स थी, लेकिन ज़्यादा जो लार्जली इकोनॉमिक्स का पोर्शन था वो स्टैटिक का पार्ट ज़्यादा था, कंसेप्चुअल पार्ट ज़्यादा था, जो आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग और उसको अप्लाई करने के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन थे। तो ये तो हो गया दोस्तों एनालिसिस। अब मैं आपको दिखाता हूँ पेपर कैसा आया था, ठीक है, और कौन कौन से पार्ट से क्वेश्चन थे। तो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं ये आधार के ऊपर बेस्ड था, तो ये कौन से सेक्टर में आएगा, आपके स्कीम्स वाले पार्ट में आप इसको कर सकते हो, ठीक है। आधार से रिलेटेड क्वेश्चन था फर्स्ट। सेकंड क्वेश्चन था वो राज्यसभा से रिलेटेड था, ठीक है, और ये पॉलिटी का पार्ट है। Third question MP led scheme था और ये भी पॉलिटी का पार्ट है। फोर्थ पॉलिटी से फंडामेंटल राइट्स के बारे में। फिफ्थ सेपरेशन था जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव का, ये पॉलिटी का पार्ट है। अब सिक्स्थ क्वेश्चन जो है वो बजट का पार्ट है, ठीक है, बजट से पॉलिटी का पार्ट है ये भी। सेवन्थ क्वेश्चन जो था कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पॉलिटी का ही पार्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट के बारे में पूछा हुआ है। एट्थ क्वेश्चन जो है वो universal declaration of human rights, ठीक है, और उसमें पूछा हुआ कि किस फंडामेंटल राइट्स के अलावा और किस किस में सब आते हैं ये, तो ये भी पॉलिटी का पार्ट है। नाइन्थ क्वेश्चन जो है फ्री लीगल एड के बारे में, ये भी पॉलिटी का पार्ट है। टेंथ क्वेश्चन जो है आपका डिफरेंट डिक्लेरेशन थी, ठीक है, एग्रीमेंट्स थे, तो ये भी आपका इंटरनेशनल रिलेशन और करंट अफेयर बेस्ड मान लो, ठीक है। नेक्स्ट है इलेवेंथ, इलेवेंथ जो है आपका ये पार्लियामेंट्री सिस्टम से रिलेटेड है, पॉलिटी का पार्ट है। ट्वेल्थ जो है ये आपका किससे रिलेटेड है, पॉलिटी से रिलेटेड है और वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट पूछा हुआ है, ठीक है। थर्टींथ आपका बेसिक स्ट्रक्चर और ये कॉन्स्टिट्यूशन जुडिशियल रिव्यू, ये भी पॉलिटी का पार्ट है। फोर्टीन पर्सनैलिटी से पा का पार्ट है, मतलब कि पर्सनैलिटी गांधी और मार्क्स इनके आइडियाज पूछे हैं, आता है पॉलिटी के अंदर ही है। Fifteen bureaucracy polity, sixteen preamble, ठीक है, ये भी पॉलिटी का पार्ट है। सेवनटीन गोल्ड ट्रांच या रिवर रिजर्व ट्रांच, ये मैंने आपको अपनी वीडियो इकोनॉमिक्स वाली वीडियो में भी करवा रखा है, ठीक है, इकोनॉमिक्स का पार्ट है और इंटरनेशनल रिलेशन में भी कर सकते हैं आप इसको काउंट। एटीन पार्ट फोर, ये पॉलिटी का पार्ट है, ठीक है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन जो है ये इलेक्शन से रिलेटेड है, ठीक है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन पार्लियामेंट, ये पॉलिटी का पार्ट है। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो हिस्ट्री की कुछ टर्म्स पूछी हुई थी, ठीक है, जो आपको टर्म्स है और कौन इससे रिलेटेड है, तो हिस्ट्री का टर्म्स का पार्ट है। देखो इस पेपर में आपको ये देखा गया कि, कि है ना पहले इस जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं उनको सेग्रीगेट करके क्वेश्चन पूछे हुए कि जैसे पहले पॉलिटी का पूछ लिया, फिर हिस्ट्री का पूछेंगे, फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, फिर इकोनॉमिक्स, ऐसे काफ़ी हद तक पेपर को सेग्रीगेट किया गया है। जबकि जो पहले पेपर्स हम देखते थे उनमें इतना सेग्रीगेशन नहीं देखा जाता, कई बार क्वेश्चन ऊपर नीचे होते, कभी इकोनॉमिक्स का आ गया बीच में, कभी किसका आ गया। इस बार काफ़ी सेग्रीगेशन है कंपेरेटिवली।
ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन जो है वो अभी आपका हिस्ट्री, रिलीजियस हिस्ट्री से रिलेटेड है, हिस्ट्री और कल्चर का पार्ट है। ट्वेंटी थर्ड जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, हिस्ट्री का पार्ट है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन जो है, ठीक है, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछा हुआ है, हिस्ट्री का ही पार्ट है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है हुंडी के बारे में पूछा हुआ है, हिस्ट्री में भी आता है और इकोनॉमिक्स में भी आप पढ़ते हैं, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स है ये मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड है। Twenty seven Gandhi Irwin pact के बारे में पूछा है, modern history. Twenty eighth modern history के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है, विट्ठल विधानसक। और ट्वेंटी नाइन्थ जो है ये भी आपका हिस्ट्री से रिलेटेड है, ठीक है, टर्म्स पूछी हुई हैं। थर्टीएथ जो क्वेश्चन है ये भी आपका हिस्ट्री से रिलेटेड है, एक स्टेटमेंट दिए बताया किस रूलर ने कहा था, हिस्ट्री और कल्चर का पार्ट। थर्टी फर्स्ट आपका कल्चर से, ये भी टर्म पूछी हुई कल्चर की, तो टर्म्स में इकोनॉमिक्स में भी है और हिस्ट्री और कल्चर में टर्म्स पे काफ़ी क्वेश्चन आए हैं। मॉडर्न हिस्ट्री में, ठीक है, ये रखम बाई के केस के बारे में पूछा है, एक पर्टिकुलर केस के बारे में पूछा है मॉडर्न हिस्ट्री का। इंडिगो कल्टीवेशन के बारे में पूछा है मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है। थर्टी फोर जो ये मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट है, वेलेस्ली ने जो फोर्ट विलियम कॉलेज एस्टेब्लिश किया था उसके बारे में पूछा हुआ है। उलगुलन ये भी मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट है। देखो थर्टी फोर, थर्टी फाइव और ये थर्टी थर्ड क्वेश्चन, ये तो डायरेक्ट आपके मॉडर्न स्पेक्ट्रम जो मॉडर्न हिस्ट्री के स्पेक्ट्रम उससे आप कर सकते थे इजीली सॉल्व, उसको ढंग से पढ़ते तो। थर्टी सिक्स क्वेश्चन भी आपका किससे है, हिस्ट्री से रिलेटेड है। अब देखो पहले पॉलिटी हो गया हिस्ट्री, अब ये साइंस टेक करवा रहे हैं, तो ये काफ़ी किसका आपका वो पार्ट है, सेग्रीगेटेड किया है काफ़ी। अब जो क्वेश्चन आएंगे साइंस टेक के हैं वो, ठीक है। पहला क्वेश्चन है प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर से पूछा हुआ है। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है question thirty eight. Thirty ninth question जो आपका विजिबल लाइट कम्युनिकेशन से है। फोर्टीथ क्वेश्चन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का पूछा हुआ है। फोर्टी वन आपका नैनो ट्यूब से रिलेटेड है। फोर्टी सेकंड ड्रोन का क्वेश्चन है, ड्रोन्स, ठीक है। Forty third science and tech space का पार्ट है। फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी बायोटेक का पार्ट, ठीक है। Forty fifth science and technology health का पोर्शन जो आता है उसमें। फोर्टी सिक्स है करंट से रिलेटेड टर्म है पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर। फोर्टी सेवन बायोलॉजी का, ये क्वेश्चन मैं कहूँगा एक स्टैटिक क्वेश्चन आ गया तो एक आधा, तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि स्टैटिक क्वेश्चन इस बार बायोलॉजी का आ गया, नेक्स्ट टाइम बायोलॉजिकल फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ने लगे, एक क्वेश्चन आया तो इसको आप वैसे मैनेज कर पाते अगर, अगर आपको जनरल सिंपल नॉलेज भी पता होती तो, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं है कि आपको अब बायोलॉजी पढ़नी स्टार्ट कर देनी है, तो एक ही क्वेश्चन आया कोई दिक्कत नहीं, अगर चाहता छोड़ भी देता, अगर नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं थी। फोर्टी एट्थ एनवायरमेंट पॉल्यूशन से रिलेटेड है, बेंजीन पॉल्यूशन के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है। फोर्टी नाइन्थ इकोनॉमिक का कंसेप्ट है, अब देखो, ठीक है, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, इसकी एप्लीकेशन पूछा हुई थी। फिर फिफ्टीथ ये कंसेप्ट दोनों फोर्टी नाइन और फिफ्टी इकोनॉमिक के कंसेप्ट है, उनकी एप्लीकेशन पूछी हुई है। अब देखिए अब इकोनॉमिक्स क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। फिफ्टी वन भी इकोनॉमिक्स एफडीआई के कंसेप्ट के बारे में पूछा हुआ था। फिफ्टी टू टर्म्स है ट्रेंड से रिलेटेड, सॉरी फिफ्टी टू है ये इंटरनेशनल ट्रेड में जो ट्रेंड के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है, इंडिया का, तो इकोनॉमिक्स का है, ट्रेंड्स का पार्ट हो गई। फिफ्टी थर्ड जो है करंट रिलेटेड है इकोनॉमिक्स का।
फिफ्टी फोर जो है ये इकोनॉमी का कंसेप्चुअल पार्ट है। फिफ्टी फाइव एक साइंस एंड टेक का जो न्यूक्लियर का हम चैप्टर पढ़ते हैं उसके अंदर आई ए ई ए के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड एक, एक, न्यूक्लियर वाला सेक्शन और करंट का भी आता है इसमें। फिफ्टी सिक्स जो है ये इकोनॉमी का कंसेप्ट से रिलेटेड पार्ट है, ट्रिम्स के बारे में पूछा हुआ है। फिफ्टी सेवन ये इकोनॉमिकल कंसेप्ट की जो भी है आपका मॉनेटरी पॉलिसी उसकी एप्लीकेशन पूछी हुई है कंसेप्ट की। फिफ्टी एट जो है ये ऑब्जर्वेशन बेस्ड पोर्शन है कि नाइनटीन नाइनटी वन जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स थे उससे क्या चेंजेस है, ये ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स रिलेटेड। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन जो है वो आपका इकोनॉमिक्स का बैंकिंग का पार्ट है। सिक्सटीएथ क्वेश्चन जो है करंट अफेयर रिलेटेड, ठीक है, साइंस एंड टेक में जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं, साइबर क्राइम के बारे में, साइबर इंश्योरेंस से रिलेटेड आएगा, करंट भी मान लो और science and technology information technology का पार्ट, ये आपका है सिक्सटीएथ। सिक्सटी फर्स्ट जो है आपका इकोनॉमिक्स एग्रीकल्चर से रिलेटेड, ठीक है। सिक्सटी सेकेंड है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, ये इकोनॉमिक्स के टर्म्स के अंदर आएगा ये क्वेश्चन, जो हम टर्म्स पढ़ते हैं डिफरेंट डिफरेंट, उस अगर आपको एक ये पता होता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो तो आप आराम से इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। सिक्सटी थर्ड जो है, ठीक है, वो प्राइस राइस के बारे में, प्राइस ऑफ राइस के बारे में पूछे तो आपको इकोनॉमिक्स का पार्ट मान लो जो एग्रीकल्चर के अंदर आते हैं, ये इकोनॉमिक्स का ट्रेंड का क्वेश्चन है सिक्सटी फोर्थ, ठीक है, कि भाई ट्रेड हमारा बढ़ा है कम हुआ है, किस में बढ़ा है, टेक्सटाइल के बारे में पूछा है, कंट्रीज के बारे में, तो जो ट्रेड का पार्ट है इकोनॉमिक्स के अंदर, ट्रेंड्स के अंदर से ये क्वेश्चन आया हुआ है। सिक्सटी फिफ्थ इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है, ये क्वेश्चन मैं कहूँगा थोड़ा डायरेक्ट क्वेश्चन था, अगर आपको पता है कौन कौन मेंबर है तो आप इजीली इस क्वेश्चन को कर पाते। तो एक दो क्वेश्चन तो है डायरेक्ट, पर मोस्टली क्वेश्चन क्या है आपको इंटरप्रेट करना था या एप्लीकेशन बेस्ड है ज़्यादा। सिक्सटी सिक्स जो क्वेश्चन है किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम, ये इकोनॉमिक्स का पार्ट है, एग्रीकल्चर भी मान लो, स्कीम्स में जो पढ़ते हैं हम। सिक्सटी सेवन जो है वो आपका कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के बारे में पूछा है। इकोनॉमिक्स के अंदर इन्फ्लेशन चैप्टर पढ़ते हैं, उसके अंदर हम पढ़ते हैं सीपीआई डब्ल्यूपीआई, या आप अगर इंडेक्सेस डिफरेंट डिफरेंट पढ़ रहे हो इकोनॉमिक्स के अंदर तो उससे भी क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर पाते हैं। सिक्सटी एट है मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन है ज्योग्राफी से, ज्योग्राफी में ज़्यादा क्वेश्चन मैपिंग के आए हैं इस बार, कंसेप्ट के थोड़े कम पूछे हुए हैं, एक पूछा है बाद में बताऊंगा ओशनोग्राफी वाला, बाकी मोस्टली मैपिंग के हैं। इकोनॉमिक्स में एग्रीकल्चर का पार्ट है ये वाला आपका एमएसपी का जो पार्ट है ना, तो एमएसपी के बारे में पूछा है सिक्सटी नाइन्थ एमएसपी। सेवेंटी जो क्वेश्चन है इंडियन इकोनॉमिक कंसेप्ट था कमर्शियल पेपर, ये पूरा पूरा आपका कंसेप्ट से रिलेटेड है इकोनॉमिक्स का, कमर्शियल पेपर, सर्टिफिकेट और deposit, zero coupon bonds. Seventy one with reference to the cultural history of India, ये भी ठीक कल्चर का पार्ट आ गया, क्वेश्चन कल्चर का आ गया। सेवेंटी सेकंड जो है एनवायरनमेंट का पार्ट है, इंडियन एलिफेंट्स के बारे में पूछा हुआ है। ये आपने एक न्यूज़ भी पढ़ी होगी, काफ़ी टाइम न्यूज़ में थी कि एक बेबी एलिफेंट, ठीक है, एक प्रेग्नेंट जो एलिफेंट थी, ठीक है, उसने पाइनएप्पल को किसी ने क्रैकर डाल के खिला दिए थे, तो उसका जो बेबी अंदर था वो क्या हो गया था, अब वो मतलब एक, एक बेबी खत्म हो गया था उसका, ठीक है, तो उससे जो रिलेटेड न्यूज़ थी तो उससे ये क्वेश्चन को आप रिलेट कर सकते हैं, तो उसी कंटेक्स्ट में पूछ सकते हैं। सेवेंटी थर्ड एलिफेंट से रिलेटेड है, एनवायरनमेंट का पार्ट है। अब एनवायरनमेंट क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, अब ये आपका हो गया, ये भी wild life sanctuary national park, इस सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन जो है कावेरी बेसिन ने पूछा है कौन कौन से नेशनल पार्क लोकेटेड है। इस बार आप देखना काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क से भी।
अगला क्वेश्चन है डिफरेंट डिफरेंट ये क्या है, आपको नाम दे रखे हैं एनवायरनमेंट बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है, ठीक है, सिलोन, फ्रॉग, माउथ, डिफरेंट नाम दे पूछ रखा है कि बर्ड्स हैं, प्रीमेट्स हैं, क्या है, तो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। सेवेंटी फिफ्थ जो क्वेश्चन है ये आपका वही फिर नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से रिलेटेड है, ठीक है, इंडियन स्वैम्प डियर के बारे में, बारहसिंगा के बारे में पूछा हुआ है। सेवेंटी सिक्स जो है आपका ये भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड है कि भाई वेस्ट का आप कैसे बेटर यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, स्टील स्लैग वाला question. Seventy seven musk deer के बारे में पूछा है, एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क से। सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन जो है वो भी एनवायरनमेंट का पार्ट है, ठीक है। सेवेंटी नाइन्थ जो है एनवायरनमेंट पॉल्यूशन का पार्ट है, ठीक है, इनमें से कोल है, कोल ऐश के बारे में पूछा हुआ है कि कैसे उसको, उसके बाद कोल ऐश कंटेंट्स क्या क्या कंटेंट्स हैं। एटीएथ जो क्वेश्चन है बायोचार के बारे में, फार्मिंग में क्या यूज है उसका, ये भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। एटी नाइन्थ क्वेश्चन है ये आपका एनवायरनमेंट में जो एक्ट्स पढ़ते हैं उससे रिलेटेड है, शेड्यूल सिक्स के बारे में पूछा हुआ है eighty first. Eighty second question history और कल्चर का पार्ट है, ठीक है, with reference to the period of Gupta dynasty in India, towns, ठीक है, Ghantasala, Kadura and Chaul were known as, तो एक पर्टिकुलर लोकेशन है हिस्ट्री में, उनके बारे में पूछा हुआ है। एटी थर्ड जो क्वेश्चन है जीरो टिलेज, उसका एडवांटेज पूछा हुआ है, ठीक है, एग्रीकल्चर मान लो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। एटी फोर्थ जो है वो आपका एनवायरनमेंट और साइंस टेक से रिलेटेड है, बायोफ्यूल्स के बारे में क्वेश्चन है एटी फोर्थ। एटी फिफ्थ है फिर अगेन एनवायरनमेंट, और ये क्वेश्चन काफ़ी एप्लीकेशन बेस्ड है, काफ़ी आपको समझना पड़ेगा इस क्वेश्चन में आंसर करने के लिए। ये एनवायरनमेंट का पार्ट है, social cost of carbon. Eighty six जो है आपका, ये आपका एग्रीकल्चर और ज्योग्राफी से रिलेटेड मान लो, ठीक है, रबी क्रॉप्स, खरीफ क्रॉप्स और जो पल्सेज है उनकी कंडीशंस के बारे में, उनके बारे में पूछा हुआ है। इकोनॉमिक्स में भी आप देख सकते हो ट्रेंड और उसका, ठीक है, तो एग्रीकल्चर और इकोनॉमिक्स के पार्ट में मानेंगे हम इस क्वेश्चन को, एटी सिक्स को। एटी सेवन जो है ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, कंसेप्ट हम पूछते हैं डिफरेंट जो क्रॉप्स है उनकी क्या कंडीशन रिक्वायर्ड होती है, उससे क्वेश्चन आया हुआ एटी सेवन, ठीक है, ज्योग्राफी से रिलेटेड एग्रीकल्चर की कंडीशन दी हुई है डिफरेंट डिफरेंट की ये कौन सी क्रॉप में के लिए सुटेबल है। उसके बाद एटी एट्थ क्वेश्चन, ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड है, ठीक है, सोलर वाटर, सोलर टेक्नोलॉजी है, सोलर पावर, उससे रिलेटेड है क्वेश्चन ये एटी एट्थ। अब एटी नाइन्थ, एटी नाइन्थ एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है, ठीक है, cultivation of sugar cane India, sugar cane के बारे में पूछा हुआ है, एग्रीकल्चर और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। नाइनटीन्थ क्वेश्चन फिर एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, ठीक है, इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के बारे में बताया हुआ है, कौन पूछा हुआ है। नाइन्टी फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो फर्टिगेशन, ये भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। नाइन्टी सेकंड क्वेश्चन ये ज्योग्राफी से रिलेटेड है, मिनरल्स का जो पार्ट है। नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है ज्योग्राफी का, ओशनोग्राफी से। नाइन ये पूछा हुआ है आपका ओशियन मीन टेम्परेचर के बारे में। नाइन्टी फोर्थ फोर्थ क्वेश्चन जो है वो आपका केमिकल फर्टिलाइजर से रिलेटेड है, एग्रीकल्चर का पार्ट है। नाइन्टी फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क से रिलेटेड है, इंडियाज डेजर्ट नेशनल पार्क के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है। नाइन्टी सिक्स सियाचिन ग्लेशियर के बारे में मैप से कर सकते थे आप इजीली इसको।
नाइन्टी सेवन जो है, ठीक है, ये फेमस प्लेसेस और प्रेजेंट स्टेट के बारे में पूछा है, तो ये भी ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन हो गया। नाइन्टी एट जो क्वेश्चन है वो ज्योग्राफी से रिलेटेड है आपका, ठीक है, वाटर रिसोर्स जो होते हैं उनसे मान लो आप वाटर रिसोर्स के बारे में पूछा हुआ है, और करंट में भी आप ये पढ़ते हैं नाइन्टी एट्थ। नाइन्टी नाइन्थ, ठीक है, ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ज्योग्राफी का, जेट स्ट्रीम के बारे में पूछा हुआ है, jet stream, cyclone, different concept पूछे हुए हैं एक्चुअली। हंड्रेड क्वेश्चन अगेन ये एनवायरनमेंट और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क का पार्ट है, ठीक है, और कहीं ना कहीं आप करंट में भी आप इसको पढ़ते हैं। तो दोस्तों ये थे आपके एनालिसिस, मैंने आपको बताया इस वीडियो में कैसा पेपर आया इस बार का, सारे क्वेश्चन दिखाए ओरिजिनल पेपर से, ठीक है। तो मैं तो इस पेपर को देख के ये कहूँगा कि हमें अपनी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे काम करना चाहिए, ठीक है, और करंट और स्टैटिक को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, अनड्यू इंपॉर्टेंस नहीं देना चाहिए करंट को। और मेरे हिसाब से दोस्तों ये पेपर जो है पिछले बार जो 2018 और 19 है उनके कंपेरेटिवली ये पेपर थोड़ा क्या है ईजी लगा मुझे कंपेयर टू 2018 एंड 19। ठीक है दोस्तों, इसमें ये बात और मेरे को अलग लगी कि जो 18 और 19 के जो क्वेश्चन थे ना उसमें कई क्वेश्चन आउट ऑफ बॉक्स थे, इसमें बहुत कम क्वेश्चन थे जो आउट ऑफ बॉक्स थे, ठीक है। ये तो आपको बात मैं बता देता हूँ कि मैं आपको पहले ही बताया कि भाई ऐसा तो होगा ही होगा कि 10-12 क्वेश्चन तो आपको बिल्कुल नहीं आएंगे, लेकिन जो बाकी क्वेश्चन थे, अगर एक सिंसियर कैंडिडेट है उसने अच्छे से पढ़ाई की है स्टैटिक और करंट की ढंग से पढ़ाई की है, तो बाकी क्वेश्चन मान लो अराउंड 85 से 90 क्वेश्चन जो थे मैनेजेबल क्वेश्चन थे, ठीक है। उनमें से कुछ गलत भी होंगे सही भी होंगे, बात अलग है, पर क्वेश्चन ऐसे नहीं लग रहा था कि हमने कुछ पढ़ाई पढ़ाई नहीं है, आउट ऑफ बॉक्स आ गया क्वेश्चन, ठीक है। काफ़ी रेलिवेंट और काफ़ी अच्छा Question Paper बनाया था, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।